हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe चैनल में रोजाना एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिले।
dadi nani के 10 घरेलू नुस्खे फॉर हेल्थ। किचन एक ऐसी जगह है जहां पर महिलाओं का अधिकतर समय व्यतीत होता है। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे घरेलू टिप्स की जो आपके काम को तो आसान करेंगे ही, साथ ही आपके समय को बचाने के साथ ही आपको निरोगी काया भी प्रदान करेंगे। ये घरेलू टिप्स आपके लिए काफी मददगार साबित हो सकते हैं। टिप नंबर वन, प्याज को पीसकर उसका रस कपड़े से छानकर निकाल लें और उसे गर्म करके तीन से चार बूंद कान में डाल दें। इससे कान के दर्द में जल्द ही आराम मिलेगा। टिप नंबर टू, हल्दी और सेंधा नमक को महीन पीसकर उसमें शुद्ध सरसों का तेल मिलाकर पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट से सुबह शाम मंजन करें, इससे दांतों का दर्द जल्द ही ठीक हो जाएगा। टिप नंबर थ्री, पेट दर्द में गर्म पानी के साथ शहद मिलाकर पीने से जल्द ही पेट दर्द में आराम मिलता है। टिप नंबर फोर, एक नींबू का रस एक गिलास गर्म पानी में मिलाकर रोजाना सुबह खाली पेट पीने से मोटापा जल्द ही दूर हो जाता है। टिप नंबर फाइव, सिरदर्द की समस्या से छुटकारा पाने के लिए सेब को छीलकर बारीक काट लें। इसमें थोड़ा सा नमक मिलाकर सुबह खाली पेट खाएं, सिरदर्द में आराम मिलेगा। टिप नंबर सिक्स, गले में यदि खराश हो तो सुबह सुबह सौंफ चबाने से जल्द ही गले की खराश में आराम मिलता है और गला खुल जाता है। टिप नंबर सेवन, सुबह खाली पेट कुछ दिनों तक तीन से चार अखरोट की गिरियां खाने से घुटनों का दर्द जल्द ही ठीक हो जाता है। टिप नंबर एट, यदि अक्सर मुंह के छालों से परेशान रहते हैं तो खाने के बाद रोजाना गुड़ चूसने से छालों की समस्या से बचा जा सकता है। टिप नंबर नाइन, जोड़ों में होने वाले दर्द और सूजन से निजात पाने के लिए गुड़हल के फूल का पेस्ट बनाकर दर्द और सूजन पर लगाएं, इससे आराम मिलेगा। टिप नंबर टेन, खड़े होकर पानी कभी ना पिएं, इससे घुटनों में दर्द और गठिया रोग की संभावना बढ़ जाती है, इसीलिए हमेशा बैठकर ही पानी पीना चाहिए।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।